मैं ये कह सकता हूं कि इस मूवी के अंदर जो Dhanush सर की परफॉर्मेंस है वो बेमिसाल रही है। तो आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे atrangi Re movie के बारे में। तकरीबन जो इसकी लेंथ है वो सवा दो घंटे के आसपास है और इस मूवी में देखने को मिल रही हैं Dhanush सर, Sara Ali Khan, Akshay Kumar और Ashish Verma. इनका नाम लेना काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी बढ़िया एक्टिंग इन्होंने भी की है। तो अब इस कहानी, इस मूवी की कहानी की चर्चा कर लेते हैं। देखिए कभी-कभी मन करता है कि कहानी बताने की बजाय इसका ट्रेलर ही ना डाल दूं, बट मेकर्स ना कॉपीराइट मार देंगे यार, इसलिए डालता नहीं है। चलिए कोई ना, कहानी की चर्चा करते हैं आराम से बैठकर। चेन्नई का एक लड़का जो दिल्ली में पढ़ रहा होता है, Vishu उसका नाम होता है, शायद मैंने डिटेल से बता दिया, चल कोई ना, वैसे भी कोई स्पॉइलर नहीं है। तो ये Vishu जो है वो बिहार जाता है, बिहार में इसकी जबरदस्ती शादी करवा दी जाती है एक लड़की से। वैसे भी बिहार में एक प्रथा चलती है ना, पकड़म ब्याह ऐसा कुछ करके चलता है वहां पे। तो यहाँ पर Vishu की एक लड़की से जबरदस्ती शादी करवा जाती, करवा दी जाती है। Rinku उसका नाम होता है, जिसे प्ले किया है Sara Ali Khan ने। काफी ज्यादा डिटेल दे रहा हूं यार मैं। और Rinku किसी और से प्यार करती है और Vishu जो है वो किसी और से प्यार नहीं, वो नहीं करता, वो करता है नहीं, उसकी शादी होने वाली है लेकिन वो प्यार से होने वाली है। खैर खैर जब वो मूवी देखोगे तब समझ जाओगे। हाँ, अब स्पॉइलर को साइड में, मतलब मैंने स्पॉइलर नहीं दिया है, ठीक है, स्पॉइलर की बात नहीं है, देखो भाईचारे वाली बात करते हैं। एक बात जरा सोच कर देखो, जैसे ये मूवी का ट्रेलर दिखाया गया, क्या आपको लगा नहीं हुआ Rinku को Vishu से, Vishu को Rinku से, या दोनों को आपस में प्यार होने वाला? सच बोलना, दिल पे हाथ रख के बोलना, क्या तुम ये प्रिडिक्ट नहीं कर पाओगे? ऑब्वियसली कर पाओगे। तो मुझे मत प्ले मत कर देना कि यार तुमने स्पॉइलर दे दिया है, दोनों का प्यार होना ये तूने बताना नहीं चाहिए था। ये होना ही था, ये सबको पता ही है, तभी तो ट्विस्ट आता है। और यहां पर जब ये दोनों में मतलब, अ, प्यार हो जाता है तो ट्विस्ट आता है, प्यार हो जाता है या फिर होने वाला होता है। खैर यहां पर मैं थोड़ा सा पोज देना चाहूंगा। और जब ऐसी कंडीशन होती है तो एक ट्विस्ट आता है और उस ट्विस्ट का नाम होता है Akshay Kumar. अब जैसा हमने सोचा होता है, इवन कहूं कि यार जो सोचा था वैसा नहीं होता, या फिर जैसा ट्रेलर में दिखाया था वैसा नहीं होता इस मूवी के अंदर, तो क्या होता है मतलब वो तो मूवी देखोगे तभी पता चलेगा ना, मैं क्यों बताऊं सारी चीजें। मूवी की कहानी अच्छी है, परफॉर्मेंस भी इसमें काफी अच्छी की गई है, कॉमेडी का जो रोल है, Vishu का जो दोस्त है वो प्ले करता हुआ, मतलब जिस तरीके का उसमें उसने परफॉर्मेंस दी है, या फिर जैसे डायलॉग है, इवन जो Vishu है यानी, अ, Dhanush सर है, उन्होंने भी काफी, उनकी तो यार बात ही अलग करनी है मुझे, एक बार साइड में रखते हैं उनको, साइड में मतलब बाद में बात करते हैं, समझ लो साइड में रख दिया हो। तो जहां पर Ashish Verma जो उन्होंने इनके जो सपोर्टिंग रोल जो प्ले किया एक दोस्त के तौर पर, बहुत बढ़िया जो उन्होंने परफॉर्मेंस दिया, उनके एक्सप्रेशन काफी अच्छे रहे हैं भागते हुए जैसे उनका, बहुत अच्छा लगा यार वो वाला चीज देख के, मतलब कॉमेडी के तौर पे मुझे अच्छी लगी है। और अब बात कर लें परफॉर्मेंस की, तो Dhanush सर की जो परफॉर्मेंस रही है भाई साहब कमाल कर दिया, बेमिसाल। मतलब उनके एक्सप्रेशन, उनके डायलॉग, उनका बोलने का स्टाइल सब एकदम बढ़िया रहा है, जैसे उन्होंने अपने आप को रिप्रेजेंट किया है। एक सीन आता है जो ट्रेलर के अंदर भी दिखाया जाता है और इस मूवी के अंदर ऑब्वियसली दोनों में तो होना ही है, मतलब मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप देखना चाहेंगे तो उसे ट्रेलर में भी देख सकते हैं। तो वहां पर जिस तरीके के उन्होंने एक्सप्रेशन दिए हैं बेमिसाल होते हैं, बहुत बढ़िया। उनके उनके अपोजिट में सारा अली खान होती है। मुझे ये समझ नहीं आता है बॉलीवुड वाले मेल कैरेक्टर को फीमेल बना के क्यों पेश कर रहे होते हैं। और परफॉर्मेंस में आते हैं सारा अली खान पर, उनका एक सीन आता है Dhanush सर के अपोजिट में सारा अली खान, जब वो एक सीन है उनका ट्रेन के अंदर है, काफी सारे सीन है वैसे, एक ट्रेन के अंदर है पर्टिकुलर, उसके बारे में बात कर लेते हैं। वैसे उन्होंने जैसी परफॉर्मेंस दी है ना, उस इसी सीन से समझ जाओगे। तो एक एक ऐसा टाइम है जब उनको Dhanush सर को देखना है और बहुत मतलब ऐसा दुख हुआ हुआ है उनको, उनकी वजह से सारी चीजें गड़बड़ा गई हैं, वो वहां पर दुखी हैं, तो एक उस एंगल से देखना था। भाई साहब इतना नील बटे सन्नाटा एक्सप्रेशन दिया है ना, हाँ पहले के मुकाबले सही है, लेकिन यार तुम्हारे सामने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस चल रही है, कम से कम अपना हंड्रेड परसेंट दे दे दो। क्या वो हंड्रेड परसेंट था क्या सच में? अगर है तो उनको बहुत ज्यादा जरूरत है सीखने की, एक्टिंग कैसे की जाती है। इतना यार उनका इमोशन देखो यार Dhanush सर का, उनके एक्सप्रेशन उनके इतने जबरदस्त हैं। लेकिन भाई साहब सारा अली खान सच में यार, ये तो वही बात होगी ना, घोड़ा भी सोच रहा होगा किस गधे को बिठा दिया मेरे ऊपर। टीटू ये, ये ये क्यों लिखी है यार लाइन इसके अंदर, कोई तुक बनता है इस बात का? खैर मूवी के ऊपर फोकस करते हैं। So I can say that you can watch this movie at least one time, maybe more than one time. मतलब अच्छी है, परफॉर्मेंस अच्छी है, परफॉर्मेंस के लिए तो वाकई में देखनी बनती है, कहानी भी ठीक है, कोई बोर नहीं करती है, ट्विस्ट आता है, बढ़िया वाला ट्विस्ट आता है। सच कहूं क्या ना, मैंने ज्यादातर मैंने Akshay Kumar के बारे में बात नहीं की है क्योंकि वो ट्विस्ट है, मतलब मन तो कर रहा है, खैर खैर नहीं करते हैं। तो परफॉर्मेंस अच्छी है, स्टोरी अच्छी है, ट्विस्ट भी आता है, कॉमेडी भी है, तो इन सब के लिए तो मूवी को देखा जा सकता है। एक क्या दो बार आप देख सकते हैं। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा सेवन आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो एक एक बार एक बार देख सकते हो, मतलब कॉमेडी के तौर पे भी, परफॉर्मेंस के तौर पे बार बार चीजें बार बार बोलना अच्छा भी नहीं लगता। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।